ये 25 स्क्वायर एमएम का केबल है जिसे अभी डालना है और हम लोग को यहाँ बत्तीस एम्पियर का एक थ्री फेज का मेन स्विच install है, उसे रिमूव करके हम लोग यहाँ तेर सौ एम्पियर का मेन स्विच install करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए एक पाँच बार दिया हुआ है और बाएँ तरफ जो है हमारा लगा हुआ है बत्तीस एम्पियर का थ्री फेज का मेन स्विच है। तो इसे रिमूव करना पड़ेगा। रिमूव करने के बाद जो है हमारे पास हेवेल्स का सौ एम्पियर का मेन स्विच आया हुआ है। तो इसे पहले चलिए अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ, क्योंकि हेवेल्स जो है नामचीन प्रोडक्ट है और इसका क्वालिटी भी अच्छा रहता है, इसलिए लिया गया हेवेल्स का। नहीं तो बहुत सारा और भी कंपनी रहता है जो क्वालिटी अच्छा नहीं रहता है। तो यहाँ इसे अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। इसको सेफ्टी से भी रखा गया, थर्मोकोल वगैरह साइड में रख दिया है। आप इसको ओपन करते हैं, सौ एम्पियर का है मेन स्विच। तो फ्यूज तीन दिया हुआ रहेगा और न्यूट्रल का एक टर्मिनल ब्लॉक दिया हुआ रहेगा जो सभी मेन स्विच में दिया हुआ रहता है, सेम ऐसे है। प्रोटेक्शन सेफ्टी इसका जो फ्यूज़ कनेक्टर है ये थोड़ा अच्छा दिया हुआ रहता है, जो इसमें वायर भी दिया हुआ है और कनेक्शन करने के लिए अच्छा है। बाकी जैसे दूसरा कंपनी का थोड़ा डिफिकल्ट लगता है, अल्ट्रा टाइप का दिखता है। ये जैसे फ्यूज़ दिया हुआ सिक्स पीस डबल डबल करके आप कनेक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पर सौ एम्पियर का हम लोग install कर दिया हुआ और पाँच बार में हम लोग चेकिंग कर ले रहा हूँ कि बल्ब हमारा जो है तीनों फेज में जल रहा है कि नहीं। तो चेकिंग हमारा कंप्लीट हो गया। तो सौ एम्पियर हम लोग यहाँ पर install कर दिया हुआ, कोई दिक्कत नहीं है। और इस प्रोजेक्ट में अभी जैसे केबल वगैरह ये सब डालना है, तो सबसे पहले हम लोग जो पच्चीस स्क्वायर एमएम का हमारे पास जो केबल आया है इसे डालना पड़ेगा। तो ये पच्चीस स्क्वायर एमएम जो हमारा केबल है इसे दूसरा एक जगह में मेन स्विच install करना है सौ एम्पियर का। और हमारा मेन मीटर जहाँ पर है वहाँ पर भी सौ एम्पियर का मेन स्विच दिया हुआ है। तो मेन स्विच में ऑलरेडी एक हमारा पचास स्क्वायर एमएम का केबल डाला हुआ और ये जो है पच्चीस स्क्वायर एमएम फोर कोर का केबल है। तो दो केबल एक साथ में जॉइन करके डालेंगे तो मतलब उसमें घुसेगा ही नहीं, तो फिर इसका जो केबल है उसको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। तो इसके लिए अलग से बांस बार लाना पड़ेगा, तब जाके ये काम हो गया। तो अभी क्या करेंगे, केबल को हम लोग डाल के रख देता हूँ। तो यहाँ से देख लीजिए वहाँ तक हमारा केबल जाएगा। तो ये जैसे लास्ट एंड है, अब वहाँ से मैं यहाँ आ गया हूँ और इस केबल को अभी यहाँ पर install करना है इस दीवार के लिए। यहाँ पर बहुत सारा वेल्डिंग मशीन है क्योंकि इसका ऊपर में जो है टीना का सेट लगा है, इसके लिए लोहे का पाइप वगैरह स्क्वायर पाइप जो है ये सारा वेल्डिंग करेगा। तो पाँच छः यहाँ पर वेल्डिंग मशीन है। तो थ्री फेज का यहाँ पर सेपरेट हम लोग का सौ एम्पियर का पावर देना है और एक पाँच बार देना है। और मेन स्विच जहाँ है वहाँ पर भी एक थ्री फेज का सौ एम्पियर का पाँच बार देना है। उसी पाँच बार से हम लोग यहाँ ले आएंगे, उसके बाद यहाँ मेन स्विच देंगे, फिर पाँच बार देंगे। और वहाँ से यहाँ पर जो वेल्डिंग करने के लिए मशीन वगैरह सारा लगा हुआ है, ये पावर लिया जाएगा। तो देख लीजिए कुछ इस तरीके से आप आर्मर को जब स्लिप कीजिएगा तो इसका राउंडिंग कटिंग कुछ इस तरीके से कीजिएगा, सभी तरफ घुमा घुमा के। घुमा घुमा के करने के बाद जो है इसका ऊपर का जो केबल है उसे स्लिप करना है। चाकू नाइफ चाहिए तब अच्छा से होगा। और एक बार फिर से देखिए पूरा कटिंग कर लिया हूँ, अब स्लिप कर देता हूँ इसका ऊपर का कवर को। स्लिप करने के बाद जो है अभी इसका जो आर्मट है, आर्मट को आपको निकाल लेना पड़ेगा। जैसे थोड़ा थोड़ा काट दिया हूँ पहले ऑलरेडी। तो उस आर्मट को निकालने के बाद हम लोग को इसका जो चार केबल है, केबल को थोड़ा जो एंड में है थोड़ा सा पौने एक इंची कुछ इस तरह का स्लिप करना है। स्लिप करने के बाद अभी हम लोग इसे कनेक्शन करेंगे। तो आपका इस तरफ़ का हो गया जो लास्ट में हमारा सौ एम्पियर install रहेगा, लेकिन अभी आया नहीं हमारा बांस बार सौ सौ एम्पियर का मेन स्विच। तो इसको स्लिप करके अभी रख देता हूँ और इसका जो दूसरा एंड है वहाँ पर जो बांस बार है वहाँ पर भी हम लोग स्लिप करके रख दूंगा। तो ये देख लीजिए जैसे यहाँ पर ग्लैंड वगैरह नहीं लगेगा क्योंकि जो ये काम करने के लिए लाया जा रहा है टेम्पोररी रहेगा, मान लीजिए पाँच छः महीना रहेगा या तीन चार महीना रहेगा, तो उसके बाद फिर ये दूसरा जगह में शिफ्ट कराएगा। तो यहाँ पर मैं इसका कवर से इसको रोटेट कर देता हूँ और आर्मट में बांध दूंगा ताकि इसमें जो आर्मट है वो केबल में कनेक्शन ना हो और सेफ्टी से भी रहे, ठीक है। इसे टाइट करके मैं रख देता हूँ। रख देने के बाद जो है केबल को इसका एंड में स्लिप कर देता हूँ, जैसे ये स्लिप करके रख दिया हूँ। अब जैसे हमारे पास थ्री फेज का जो मेन स्विच आएगा और बांस पर आएगा, ये सारा चीज़ कनेक्शन करना है। केबल जो है पच्चीस स्क्वायर का है, आर्मट केबल है।